असलाम अलेकुम फ्रेंड्स, वेल्कम टू लेर्न डाट पीकेंड सिब्क्राइब एस टू कीप इन कंडेक्ट आज हम तुलुबा की चैनल क्यूरी जैन जैसे ही लहोड हाई कोड ने PMDC की तमाम पालिसीज को 2019 की अड्मिशन पालिसीज को गयार कनूनी करार दिया तो तमाम तुलुबा का एक क्वेच्चन था सर क्या नेक्टिव मार्किंग इंकलूड होगी या फिर इन पालिसीज के बाद क्या MDKD कंडेक्ट होने का चांस किसी तरह से बन सकते हैं इसके लावा मेरिट की उपर क्या इफेक्ट होगा इन तमाम बातों को इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे सबसे पहली बात चंद यहीं वजुआ थी जिनकी वड़ा से मैं लास्ट डेज में इतना खुलके इन पालिसीज के गैर कनूनी करार दिये जाने के उपर स्पोर्ट नहीं कर रहा था क्योंकि हमें पता था क्या होना होना यह था कि उन तुल्बा का फाइदा होगा जो के प्राइट में अपलाई करना चाहते हैं जैसा स्टेर्ट इंट्री टेस्ट यहां बलोटिस्तान वाले लेकिन वो तुल्बा जो कि पब्लिक में अपलाई करते हैं उनका इन पालिसी के गैर कनोनी किरा देने से नुकसान था जो कि तुल्बा नहीं समय दे थे खैर कैसे नुकसान है अब जब मेट्रिक और O-Level इंक्लूड होगा तो मेरिट है वो अटोमेटीकलि का ज़वी हाई होगा आप जैसे ही मेट्रिक के मार्क्स को क्लूड करेंगे और FSC के मार्क्स को कम करेंगे तो अटोमेटीकली मेरिट होगा खैर ये तो एक अलग बात है दूसरी बात तुल्बा कहा रहे हैं सबसे एहम बात वह आपको बता दूँ के वह तुल्बा कौन से हैं और वह किस बन्याद पर यह कहा रहे हैं कि PMDC की पाल्सिज लोड हाई कोट ने क्योंकि गैर कदोनी किरा दे दी हैं अब MDK रिकंडक्ट होने का चांस है वह यह सोच रहे हैं कि लाज्स टेस्ट में 220 में से होते हैं 2018 में इस टेस्ट में 200 में से होते हैं इसलिए पाल्सिज गैर कदोनी किरा दे जा चुकी है अब रिकंडक्ट होगा तो ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि PMDC का मतलब है पाकिस्तान मेडिकल एंडेंटर कॉंसल ना कि पंजाब मेडिकल एंडेंटर कॉंसल और पाकिस्तान में जितने भी इंट्री टेस्ट हैं उनके लिए पलिशिज डी थी पीमडिसी ने और पहले भी यह पलिशिज थी खैड लास्ट येर भी अगर यूएचेस के टू टूट्वंटी एंडेंटी एंडेंटी थे तो नामजिक एंडेंटी थे तो आप यह नहीं कह सकते कि इन एंडेंटी की वड़ा से डीकंड़क्ट हो तो इसलिए यह पॉसिबल नहीं हैं दूसरा तो लाजिक तुलबा दे रही हैं जो नेक्टी मार्किंग तो नेक्टी मार्किंग भी लास्ट येर नम्स के डेस्ट में पहले भी नहीं होती इस मरतबा भी नहीं हुई इस तरह से आप पीम डीसी को पाकिस्तान मेडिकल एंडेंटर को उसलिएंगे तो फिर आपको समझ आ जाएगी के रीकंड़क् के अडिमिशन पॉसिबल है एक्रिगेट की परसंटे चेंज करके आप मैड को इंक्रीज कर सकते हैं लेकि यहां फिर जोंसे सैवन्टी परसंट से बिलोग वाले प्लाई नहीं कर सकते हैं उनको यूज करके आप उन तुलबा को भी अडिमिशन के लिए अपलाई करवा सकत हैं जो कि पहले नहीं कर सकते हैं लेकिन रिकंड़क्ट के लिए आपके पास कोई लाजिक नहीं है अगर आप इसलिए कहते हैं कि पहले जोंसा था वो टूट्वंटी एंप सीद होते थे अब टू हैं तो नम्स भी एक एम्डी केट कर टेस्ट है वो भी एडिमिशन कंट्र करते हैं उसके भी तो पहले 180 होते थे आप उसे क्यों नहीं कहते हैं तो इसको आप समझें एम्डी केट के कोई चांसे नहीं हैं अगर इसके लाबा कोई ऐसी सोलिए डिजन हो जिसकी वरा से रिकंड़क्ट हो क्योंकर यहां तो पेपर जोंसा है वो लीक हुआ हो यहां फि पहले के दिए से बाहर से भी आ सकता है यह फिर इस तरह कोई इश्यू हो पीपर लीक हो चिटिंग वाला तो फिर रिकंड़क्ट होता है ऐसे नहीं होता करें दूसरी इंपोर्टन बाद डिसक्स करते हैं नेक्टिव मार्किंग तो तुलूबा के थे हैं पीम डिस्टे की पर बात की लेकिन नेक्टिव मार्किंग के बारे में कुछ नहीं कहा तो अगर नेक्टिव मार्किंग वह अपलाई कर दें यकीन करें मैरिट पहुत ही कम हो जो तुलुबा अवि 68 मार्क्स लेकर यह अभी 185 मारक्स वाले हैं खास दोर पर अगर उनके फारJack 15 मार्क्स कम कर तो वह 190 प्लस स्वार्स द्रॉट्रें को कब भी मुकाबला नहीं कर पाएंगे नेट्व मार्किंग से मैरिट यूँ निचाएगा तो नेट्व मार्किंग पोसिबल नहीं यह काफे डिफिकल्ट है कि नेक्टी को अपलाय किया रहे वो क्यों कियों कि मैं पहले बता चुका हूँ यह पंजाब की मेडिकल को नहीं है पाकिस्तान की है उसने नम्स एफम्डिसी स्टेट इंडी टैस्ट ब्लोट किसान वालों के तमाम के लिए दिया था अपने यह न्यू पालिसिज अडिमिशन पालिसिज अगर यह पालिसिज गोड़ी है तो तमाम के लिए उडी है तो नम्समें भी लास्ट यर में आपसे पहले कभी नम्स में शीजिज्ज मार्किंग इंक्लूड नहीं हुई करें तो फिर क्योंकि यूएचस अपने MDC के लिए कुछ कर सकती है लेकिन PMDC के पास ये इक्तियार नहीं था खैड नेक्टिव मार्किंग PMDC की वज़ा से इंक्लूडी नहीं हो सकती अगर यूएचस अपने तोड़ पे उसे एड़ करता है तुल्बा का न्यूर्जर्ट अपलोड करता है तो ये उसका इक्तियार है ना के PMDC का होप ये बेस्त अफलाग अल्लह हफीज